आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन के फोडो कीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरट विडियो सिलीशन पाओ, अभी डाउटनोड करें। Hello students, हमें यहां पर question given है, anti-histamine क्या है, ठीक है, anti-histamine को ही हम क्या भी बोलते हैं, प्रती-histamine भी कहते हैं, क्या होता है, जनरली क्या होता है, कि यह ऐसी टाइप की दवाईयां होती है, जो allergy के time पर दी जाती है, ठीक है, जिससे की, allergy now, तो हम इसे किस तरह से परिभाशत कर सकत होते हैं, वो देखते हैं, ठीक है, वे ओशदियां, मतलब कि यह एक type के रासाइनिक पदार्थ की श्रेडी में आते हैं, ठीक है, जो allergy, अभी क्रियाओं के time पर कुछ कोशिकाओं द्वारा जिसे की, जैसे की, मास्ट कोशिकाओं इसमें एक्जामपल ले सकते हैं, ठीक है, वरा स्टावेथ, हिस्टाम इंडरसायन के प्रभाव से संगर्श करती है, ठीक है, मतलब कि जो में allergy होती है, उसे डोकने के लिए, जो दवाई उसकी दाती ही, या फिर anti-stamin कहलाती है, ठीक है, अगर इसके example की बात करें, तो mainly कौन-कौन से anti-stamin यूज होते हैं, तो इसका एक example है, diphenyl hydramine, या फिर इसे diphenyl hydramine भी कहते हैं, ठीक है, एक है ये example, और इसका दूसरा example है, chlorophenyramine, ठीक है, तो ये इसके कुछ example है, anti-stamin के,